ओम स्रीगनी साइनम दोस्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर दिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 जून बुद्वार की राशी फल के बारे में कीह दिन मकर राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिस से समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए बुद्वार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो यदि आप वैवसाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेश के लिए भी आज आप अवसर ढूंड सकते हैं यह आपके आर्थिक निवेश के लिए अच्छा हो सकता है जिससे आपको आर्थिक लाब प्राप्त होने के अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं आज आपका भाग्य भी अच्छा साथ देगा तथा कामकाज के छेत्र में आपको अच्छी सफलता आज प्राप्त हो सकती है अवसर तलासें तथा निवेश करें जिससे आपको काम्याभी अच्छी प्राप्त हो और आर्थिक इस्तिती आपकी काफी मजबूत हो दोस्तो साथ इसाथ कोई अप्रतियासित आए या सायद विरासत आपका इंटजार कर रही है इस आए का अच्छे से प्रियोग करें जैसे किसी यात्रा या ऐसी कतिविदी में जो आपके उधस्य का इसपस्ट अर्थ दें उन विचारों को लोगों को बताएं जो आपके दिमाग में हैं और इसके लिए जरूर रिशर्च करें अपने आसपास के लोगों से मिलें और अपने वरिष्ट को प्रबावित करने के लिए सब्दों की अपनी निपुणता का प्रियोग करें अपने केरियर को बढ़ाने और कुछ पैसेवर योजना या रणनीतियां बनाने के लिए यह एक शांदार समय हैं आपके साथ ही और सेयोगी अभी आपकी अच्छी सलाहों को पहचानेंगे दोस्तो रचनात्मक कारों किप्रती आज आपका रुजहान बढ़ेगा इस अवसर का आप लाब उठाएं और नए तरीके से काम करने का मौका हाथ से ना जाने दे अपनी रचनात्मक्ता से अपने घर को खूबसूरत बना सकते हैं अपनी कारचमता से दूसरों को आज आप प्रभावित करेंगे कारचेत्र में तरक्की के योग हैं आस्मिक धनला भी आज आपको हो सकता है दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो घरेलू समस्याओं को दूर करने में ही आपका घरेलू विकास संभव है अन्यता परिसानिया बढ़ सकती हैं अपने आप पर भरोसा करें तथा अपने घर परिवार के सदस्यों पर भरोसा करें किसी अन्य व्यक् में आपसी समंजस बनाए रखने का प्रत्न करें तथा एक दूसरे पर भरोसा करते हुए किसी भी कार्रे को करें अपनी जिम्मेदारियों को निभाने का पूर्ण प्रियास करते हुए माता पिता से संबंद मधूर बनाए रखने का प्रियास करें ऐसे व्यक्ति के पास जा केंद्रित करने का नहीं बलकि अपने दरश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है बहुत से लोग आप से कई मांगे रख सकते हैं इससे आपका अधिकतर समय मल्टी टास्किंग में व्यत्तित होगा बस वही करते रहें जो आप कर रहे हैं और आपको जरूरी स जफल तामिलेगी एक नुकसान या दुखद जो अभी सायद आपके परिवार को प्रबावित कर रहा हैं आपको बेचेन करेगा दोस्तों कारे भार की आज अधिकता से जरूरी कामों को आज समय पर नहीं दे पाएंगे इसलिए किरोद की आज अधिकता रहेगी नकारात्म क्विचारों से दूर रहें और अधिकारियों से वाद विवाद करने से बचें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेनी वाली हैं दोस्तों आपको अपने प्रेम जीवन में आज समल कर चलना होगा क्योंकि जरासी भी बात बड़ी हो सकती हैं और उसका प्रभाब आपके प्रेम जीवन में नकारत्मक रूप से आ सकता है आपकी प्रेम पाने की भी आज मुराद पूरी होगी और ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में आएगा जो आपको एक प्रेतम के रूप में प्यार देगा और एक दोस्त के रूप में आपका साथ देगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन साबित होने वाला है इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेशाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैविशाई के गतिविदियां सफल होंगी और कारोबार में धनलाव के इस्तिती रहेगी, प्रॉपर्टी और सेयर भजार में निवेश करना अनलाबदायक रहेगा, अनावाशक खर्च की भी अधिता रहेगी, जिस पर आपको कंट्रोल करना पड़ेगा, साती सात नौकरी क करने वाले जातकों के लिए भी आजगा दिन अच्छा रहेगा, विध्यार्तियों के लिए भी दिन आज का मिला जूला रहने वाला है, दोस्तों आज आपके लिए वयपार से संबन्दित किसी यात्रा पर जाने के भी योग बनेंगे, टोट कचैरी से संबन्दित कोई अच्छी खासी व्रद्धी आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकती हैं। दोस्तो बात कर लेती हैं जापका स्वास्त कैसा रहने वाला हैं। अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपए क्या हैं। दोस्तो आज आप इश्नान आदिशे निर्वत्र होने के बाद साथ साबत कोडियां लें। आपको बाजार में पूजन सामगरी की दुकान से आसनी से मिल जाएंगी। जा दोस्तो इसके बाद आप एक मुठी हरे खड़े मूंग लें। और दोनों को हरे कपड़े में बांध कर किसी मंदिर में जाकर शीडियों पर रखाएं। और मनिमन भगवान श्री गनेशी जी का इसमनार करते रहें। और अपनी मनों काम नहें मांगें। जा दोस्तो ध्यान रखें कि आप इस संबंद में किसी को कुछ न बताएं और पूरी आस्था रखें। जा दोस्तो ऐसा करने से भगवान श्री गनेशी जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे। जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लगी हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको सीगर ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार रहें भगवान श्री गनेशी जी के आसिरवाद से बहुत यासानी से बनने लगेंगे। दोस्तो भगवान श्री गनेशी जी का सिरवाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट सबोक्स में जैस श्री गनेश अवस्त से लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।